नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JJN News में और मैं हूं आपके साथ Shilpa Negi. कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाला यह चंद्र ग्रहण इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा। ज्योतिष शास्त्र में चंद्र ग्रहण को काफी अहम माना गया है। साथ ही ग्रहण काल के दौरान दान, पुण्य और साधना को भी काफी शुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं भारत में आखिर कब दिखाई देगा चंद्र ग्रहण और सूतक काल का क्या समय रहेगा। लेकिन इससे पहले यह जानना जरूरी है कि आखिर चंद्र ग्रहण है क्या। सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी चांद और सूर्य के बीच आ जाती है। इस दौरान चांद धरती की छाया से पूरी तरीके से छुप जाता है। पूर्ण चंद्र ग्रहण के दौरान सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक दूसरे के बिल्कुल सीध में होते हैं। इस दौरान जब हम धरती से चांद को देखते हैं तो वह हमें काला नजर आता है और इसीलिए इसे चंद्र ग्रहण कहा जाता है। वैसे तो चंद्र और सूर्य ग्रहण एक भौगोलिक घटना है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में भी इसका एक अपना विशेष महत्व माना गया है। भारतीय समय के मुताबिक यह चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट में शुरू होगा और शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगा। विशेषज्ञों का कहना है कि आगामी चंद्र ग्रहण भारत के पूर्वी क्षेत्रों में दिखाई देगा। ये चंद्र ग्रहण गुवाहाटी, रांची, पटना, सिलीगुड़ी और कोलकाता समेत देश की राजधानी दिल्ली में भी दिखाई देगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक चंद्र ग्रहण के दौरान सूतक काल का समय ग्रहण के शुरू होने के 9 घंटे हिस्से पहले ही लग जाता है। ये चंद्र ग्रहण भारत के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा, इसलिए चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य होगा। तो आइए अब जान लेते हैं कि ग्रहण के समय किन किन बातों का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले चंद्र ग्रहण के दौरान भूल कर भी सोना नहीं चाहिए, क्योंकि ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार ऐसे करने से व्यक्ति में बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। वहीं ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। इसके अलावा जब ग्रहण चल रहा हो तो उस समय किसी भी नुकीली और धारदार चीज का इस्तेमाल भी हमें नहीं करना चाहिए। चंद्र ग्रहण काल के समय पूजा अर्चना भी नहीं करनी चाहिए, साथ ही मंदिर के गेट तक बंद कर देनी चाहिए। लेकिन आप अपने मन में इष्ट देव की उपासना जरूर कर सकते हैं। चंद्र ग्रहण के बाद स्नान और दान का भी अपना एक विशेष महत्व है। चंद्र ग्रहण के बाद पानी में थोड़ा गंगा जल मिलाकर स्नान करें और इसके बाद दान करें। दान करना इस चंद्र ग्रहण में काफी शुभ माना गया है। अगर ग्रहण के समय घर में पहले से ही भोजन बना है तो उसमें पहले से तोड़े गए तुलसी के पत्तों को भी डाल दें। अब जान लेते हैं कि ऐसे कौन से उपाय हैं जो हमें चंद्र ग्रहण के समय करने चाहिए, जो हमारे लिए इस चंद्र ग्रहण के दौरान काफी शुभ हो सकते हैं। चंद्र ग्रहण के दौरान हमें भगवान की पूजा और भगवान का मन में ही ध्यान करना चाहिए। इस तरह देवताओं की पूजा करना शुभ माना जाता है। वहीं चंद्र ग्रहण के दौरान कुछ भी खाने पीने से हमें बचना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है कि ग्रहण के समय हमारे आसपास कई तरह के बैक्टीरिया पैदा होते हैं जो खाने के अंदर शामिल होकर आपके शरीर में जा सकते हैं। चंद्र ग्रहण के बाद स्नान और दान का भी एक अपना ही महत्व होता है। मान्यता के अनुसार चंद्र ग्रहण के दिन गंगा नदी में स्नान करने के बाद अगर दान करें तो वो काफी शुभ होता है।